जब हम जवां होंगे जाने कहाँ होंगे। ले।
इस एक्टर ने 80 के दशक में डेब्यू करते ही एक्शन हीरो के तौर पर अपनी इमेज मजबूत कर ली थी।
मैं निकला ओ गड्डी लेके ओ रस्ते पर ओ सड़क में एक।
उन्होंने एक से बढ़कर एक एक्शन फिल्मों में काम किया और उनकी एक्टिंग के लोग कायल रहे हैं।
अगर सातों एक बाप के हैं तो रख, नहीं तो कसम गंगा मैया की घर में घुस कर मारूंगा।
लेकिन वे बॉलीवुड में केवल अपनी एक्टिंग के लिए ही नहीं, बल्कि गुस्से और अफेयर के लिए भी खूब सुर्खियों में रहा करते थे।
तारीख पर तारीख, तारीख पर तारीख, तारीख पर तारीख, तारीख पर तारीख मिलती रही है, लेकिन इंसाफ नहीं मिला मिलॉर्ड, इंसाफ नहीं मिला। मिली है तो सिर्फ
यही नहीं, वे अपनी प्रोफेशनल लाइफ से ज्यादा पर्सनल लाइफ को लेकर भी सुर्खियों में रहे हैं। शादीशुदा होते हुए भी उनका नाम बॉलीवुड की कई एक्ट्रेसेस से जुड़ चुका है और दो एक्ट्रेसेस के साथ तक शादी की बात भी पहुंच गई थी।
ये आजाद रहे ना रहे, लेकिन मेरा देश आजाद है और हमेशा आजाद रहेगा।
नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपकी दोस्त और होस्ट स्तुति बात कर रही हूँ बॉलीवुड के ही मैन यानी धर्मेंद्र के बड़े बेटे और सुपरस्टार सनी देओल की, जो कि हर तरह के रोल के लिए फिट माने जाते रहे हैं, चाहे वो एक्शन हो या फिर रोमांटिक। वो अपने दबंग अंदाज के लिए भी मशहूर हैं, जिनकी फिटनेस और चार्मिंग लुक की लड़कियां दीवानी हुआ करती थीं और उनके ऊपर कई बॉलीवुड अभिनेत्रियों का दिल भी आया था।
बंधन टूटे ना सारी जिंदगी।
इस वीडियो में सनी देओल के प्रोफेशनल और पर्सनल लाइफ के बारे में जानेंगे और भी बहुत कुछ, तो आप बने रहिए हमारे साथ। दोस्तों, बॉलीवुड में देओल परिवार का अपना अलग ही दबदबा है। बॉलीवुड के ही मैन यानी धर्मेंद्र और उनके बेटे सनी देओल और बॉबी देओल ने फिल्मी दुनिया में खूब शोहरत हासिल की है। देओल परिवार की एक खास बात यह है कि बॉलीवुड में फिटनेस की शुरुआत इसी परिवार ने की। लड़कियां देओल परिवार के चार्मिंग लुक की जितनी दीवानी हुआ करती थीं, तो वहीं लड़कों को देओल परिवार के बाइसेप्स सिनेमा घरों में खींच लाते थे। धर्मेंद्र की तरह ही उनके बेटे सनी और बॉबी भी डोलों के लिए काफी मशहूर हुए। सनी देओल के फाइट सीन्स तो आज तक लोगों को काफी पसंद आते हैं। सनी देओल के परिवार के बारे में बात करें तो सनी देओल प्रसिद्ध बॉलीवुड अभिनेता धर्मेंद्र और प्रकाश कौर के सबसे बड़े बेटे हैं। उनका जन्म 19 अक्टूबर 1956 को पंजाब के साहनेवाल में हुआ था। उनके बचपन का नाम अजय सिंह देओल है। मशहूर अभिनेत्री हेमा मालिनी उनकी सौतेली मां हैं। अभिनेता बॉबी देओल इनके छोटे सगे भाई हैं। विजयता और अजीता इनकी सगी बहनें हैं, जबकि ईशा देओल और आहना देओल इनकी सौतेली बहनें हैं। पूजा देओल इनकी पत्नी है। करण देओल और राजवीर देओल इनके बेटे हैं।
सनी देओल उन सितारों में से हैं जिनकी फैन फॉलोइंग और स्टारडम बीते उनतालीस साल से बदस्तूर जारी है। सनी ने बेताब फिल्म से उन्नीस सौ तिरासी में डेब्यू किया था, जो कि सुपरहिट रही।
तुझे याद करेंगे
जब हम जवां होंगे।
फिल्म का डायरेक्शन राहुल रवैल ने किया था और अमृता सिंह इसमें सनी देओल की हीरोइन थी।
तुमने दी आवाज लो मैं आ गया। हो।
उसके बाद घायल, त्रिदेव, डकैत, निगाहें, नरसिम्हा और विश्वात्मा जैसी फिल्मों ने उन्हें करियर की शुरुआती दौर में ही एक्शन हीरो के तौर पर स्थापित कर दिया।
ये मजदूर का हाथ है कातिया, लोहा पिघलाकर उसका आकार बदल देता है। ये ताकत खून पसीने से कमाई हुई।
इंडस्ट्री में angry young man Amitabh Bachchan और गरम धरम धर्मेंद्र के बाद सनी देओल सबसे ज्यादा पसंद किए जाने वाले एक्शन हीरो रहे हैं। लेकिन उन्नीस सौ तिरानवे में एक फिल्म ऐसी आई जिसने सनी देओल की किस्मत बदल दी। ये फिल्म थी दामिनी, जिसे राजकुमार संतोषी ने डायरेक्ट किया था। ये फिल्म सनी देओल के करियर की टर्निंग पॉइंट मानी जाती है। फिल्म में ऋषि कपूर और मीनाक्षी शेषाद्री लीड रोल में थे। बताया जाता है कि शुरुआत में सनी देओल का रोल बहुत छोटा था, लेकिन शूट शुरू हुआ और सनी देओल ने अपने अंदाज में डायलॉग्स बोले तो मेकर्स को समझ आ गया कि यही इस फिल्म की जान बनेंगे, लिहाजा सीन बढ़ा दिए गए। इस फिल्म में सनी का किरदार इतना दमदार था कि उन्हें न सिर्फ सराहना मिली बल्कि राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार भी मिला। ये फिल्म न सिर्फ सुपरहिट हुई बल्कि इसने सनी देओल को एक्टर के तौर पर एक अलग पहचान दी।
समझाओ इसे, समझाओ। ऐसे खिलौने बाजार में बहुत बिकते हैं, मगर इसे खेलने के लिए जो जिगर चाहिए ना,
इस फिल्म में उनका ढाई किलो का हाथ वाला डायलॉग काफी फेमस हुआ था। ये ढाई किलो का हाथ जब किसी पर पड़ता है ना तो आदमी उठता नहीं, उठ जाता है।
ये ढाई किलो का हाथ किसी पर पड़ता है ना तो आदमी उठता नहीं, उठ जाता है।
डेब्यू के बाद सनी देओल ने पहले 10 साल में 35 फिल्में बॉक्स ऑफिस पर दी, लेकिन इनमें सफल सिर्फ सोनी महिवाल, अर्जुन, पाप की दुनिया, वर्दी, त्रिदेव, चालबाज, घायल, विष्णु देवता, नरसिम्हा, विश्वात्मा, लुटेरे, दामिनी और डर रही। उन्नीस सौ चौरानवे से दो हज़ार एक तक सनी देओल की 20 फिल्में आईं और इनमें सफल रही सिर्फ 8 फिल्में, जीत, घातक, जिद्दी, बॉर्डर, कहर, गदर एक प्रेम कथा और इंडियन, जबकि 12 फिल्में फ्लॉप, डिजास्टर और एवरेज से नीचे साबित हुई।
अगर सातों एक बाप के हैं तो रख, नहीं तो कसम गंगा मैया की घर में घुस कर मारूंगा।
सनी देओल की पिछले 20 साल में 32 फिल्में बॉक्स ऑफिस पर रिलीज हुई। इनमें सफल रही केवल दो फिल्में, अपने और यमला पगला दीवाना, जबकि 30 फ्लॉप हो गईं। सनी देओल की सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म गदर एक प्रेम कथा है, जिसने लगभग 77 करोड़ रुपए का कलेक्शन किया था। 2001 में रिलीज हुई इस फिल्म का निर्देशन अनिल शर्मा ने किया।
मैं निकला ओ गड्डी लेके ओ रस्ते पर ओ सड़क में एक
2002 से अब तक सनी देओल की सिर्फ एक फिल्म यमला पगला दीवाना ऐसी आई है जिसने लगभग 55 करोड़ रुपए से ज्यादा कमाए थे। इसके अलावा कोई भी फिल्म 40 करोड़ रुपए का आंकड़ा नहीं छू सकी। इन दिनों सनी देओल अपनी आने वाली फिल्म गदर 2 को लेकर काफी सुर्खियों में हैं। दोस्तों, ये तो रही उनके करियर की बात। अब बात करते हैं उनकी पर्सनल लाइफ के बारे में। जैसा कि आपको बताया कि सनी देओल ने साल उन्नीस सौ तिरासी में फिल्म बेताब से अपने एक्टिंग करियर की शुरुआत की। इस फिल्म में सनी एक्ट्रेस अमृता सिंह के अपोजिट नजर आए थे, लेकिन इस फिल्म की शूटिंग के दौरान ही सनी देओल और अमृता सिंह काफी करीब आ गए थे।
यादों का मौसम आ गया, तुमने दी आवाज।
बॉलीवुड के गलियारों में दोनों के अफेयर की चर्चा आम हो चुकी थी, लेकिन इसके कुछ ही दिन बाद ये बात फैल गई कि अमृता सिंह के अलावा लंदन की पूजा नाम की लड़की को भी ये डेट कर रहे हैं। उसके बाद ये खबर आई कि वो पहले से ही शादीशुदा हैं और पूजा इनकी पत्नी है। पूजा से शादी की खबर ने अमृता का दिल तोड़ दिया। दोनों के रिश्ते में खटास आ गई और दोनों एक दूसरे से अलग हो गए। आपको बता दें कि पूजा देओल और सनी देओल की शादी एक अरेंज मैरिज थी और उनके परिवार के लोग एक दूसरे को काफी अच्छे तरह से जानते थे। उनकी शादी उन्नीस सौ चौरासी में हुई थी। पूजा देओल और सनी देओल की शादी को काफी ज्यादा छुपा कर रखा गया था और इसकी वजह सिर्फ ये थी कि शादी से सनी देओल के फिल्मी करियर में कोई रुकावट ना आए। इतना ही नहीं, पूजा देओल शादी के बाद भी लंदन में रहती थी और सनी देओल यहाँ भारत में। जब भी उन्हें वक्त मिलता था तो वो फिल्मों से ब्रेक लेकर अपनी पत्नी से लंदन मिलने चले जाया करते थे। पूजा के सनी से दो बेटे हैं, करण और राजवीर। सनी से अलग होने के बाद अमृता ने सैफ अली खान से शादी कर ली और सनी देओल का नाम राजेश खन्ना की पत्नी डिम्पल कपाड़िया के साथ जुड़ गया। तब तक डिम्पल राजेश खन्ना से शादी के बाद अलग हो चुकी थी और सनी और डिम्पल के अफेयर की खबरें आम होने लगीं। दोनों ने आग का गोला, अर्जुन, गुनाह, मंजिल मंजिल और नरसिम्हा जैसी शानदार फिल्में की। उनकी जोड़ी को काफी पसंद किया जाने लगा। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो दोनों ने गुपचुप तरीके से शादी भी कर ली थी। उस वक्त डिम्पल की बेटियां ट्विंकल और रिंकी सनी देओल को छोटे पापा कहकर बुलाने लगी थी। फिर सनी की पूर्व प्रेमिका अमृता सिंह ने एक इंटरव्यू में सनी देओल और डिम्पल कपाड़िया के अफेयर का खुलासा कर दिया। इसके बाद सनी की पत्नी पूजा ने उनको धमकी दी, जिसके बाद सनी ने परिवार चुना। हालांकि सनी देओल और डिम्पल कपाड़िया 11 सालों तक रिलेशनशिप में थे। डिम्पल से अलग होने के बाद सनी का नाम रवीना टंडन के साथ जुड़ा। रवीना का अक्षय कुमार से ब्रेकअप हुआ था। दोनों फिल्म जिद्दी और क्षत्रिय की शूटिंग के दौरान करीब आए। रवीना टंडन के साथ उनकी जोड़ी दर्शकों को खूब पसंद आई। रियल लाइफ के साथ दोनों रियल लाइफ में भी प्यार कर बैठे। हालांकि इनका अफेयर ज्यादा दिन तक नहीं चला और दोनों ने अपने रास्ते अलग कर लिए। हालांकि डिम्पल की बजाय जब उन्होंने अपनी पत्नी पूजा को चुना था तो ऐसा लगा था कि इनका रिश्ता खत्म हो गया, लेकिन ऐसा कहा जाता है कि उन दोनों का रिश्ता आज भी बरकरार है। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो डिम्पल कपाड़िया 2009 में महाबलेश्वर में जब दबंग की शूटिंग कर रही थी तो सनी उनसे वहां मिलने पहुंचे थे।
वहीं साल 2017 में लंदन के बस स्टैंड से एक वीडियो सोशल मीडिया पर लीक हुआ था, जिसमें सनी और डिम्पल एक दूसरे के हाथ पकड़े हुए बैठे दिखाई दे रहे थे। दोनों इस वीडियो में एक दूसरे को बहुत प्यार से देख के बातें भी कर रहे थे, जिसके बाद लोग ये कयास लगाने लगे कि अड़तीस साल के बाद भी ये एक दूसरे के प्यार में हैं और ये रिश्ता अभी भी बरकरार है। हालांकि पूजा देओल और सनी देओल की शादी को अड़तीस साल हो चुके हैं। उनके बेटे करण ने अपने बॉलीवुड करियर की शुरुआत फिल्म पल पल दिल के पास से की, लेकिन फिल्म का जादू बॉक्स ऑफिस पर नहीं चल पाया। अब करण देओल अपनी लॉन्ग टाइम गर्लफ्रेंड दृशा आचार्य के साथ शादी के बंधन में बंध चुके हैं। अब उनके छोटे बेटे राजवीर राजश्री प्रोडक्शन की फिल्म से एंट्री करेंगे। इस फिल्म का नाम अभी फाइनल नहीं हुआ है। तो दोस्तों, आप सनी देओल के बारे में क्या कहना चाहते हैं? आपके पास सनी देओल से जुड़ी कोई और जानकारी हो तो अवश्य साझा करें। ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। अगले वीडियो में मैं फिर फिल्मों, गीतों या फिल्मी हस्तियों के बारे में कोई जानी अनजानी जानकारी लेकर हाजिर हो जाऊंगी। तब तक के लिए नमस्कार।